हेलो बच्चों, तो पिछले वीडियो में हमने भूमि संसाधन के दो टू मार्क्स और फोर मार्क्स के क्वेश्चन देख लिए थे। बचे क्या थे? एमसीक्यूज। तो इस वीडियो में हम उस वीडियो एमसीक्यूज को करेंगे, ठीक है। तो चलो डायरेक्ट हम अपने चैप्टर्स पर चलते हैं। हम कौन से चैप्टर पढ़ रहे हैं? भूमि संसाधन, जिसके हमने टू मार्क्स और फोर मार्क्स से क्वेश्चन कर लिए हैं, ठीक है। चलो, ये मैंने पूरा चैप्टर का वो बताया था, है ना। भूमि संसाधन क्या है, भूमि के उपयोग कैसे थे, अलग अलग टाइप के भूमि, सरकार द्वारा भूमि अधिग्रहण 2013 में नियम बनाया गया था। मृदा, मृदा की परतें कौन सी होती है, जैविक परत, खनिज परत, आधारी परत, है ना। मृदा परिच्छेदिका वो इसी में समझा था। भारत में मृदा कितने छह प्रकार के थे ये देखा था। भूमि निम्नीकरण के क्या क्या मानवीय कारण थे ये देखे थे, और भूमि प्रबंधन कैसे करना है, ये पूरा चैप्टर लेक्चर हमने पिछले वीडियो में देख चुका है, ठीक है। तो अभी हमको क्या करना है, एमसीक्यू सॉल्व करने हैं, ठीक है। चलो देखते हैं, भारत का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? कितना है भाई? 32.8 लाख वर्ग किलोमीटर। तो इसका आंसर क्या होगा? बी, ठीक है। भूमि उपयोग के आधार पर सर्वाधिक भूमि है कौन सा है? बहुत सारे प्रकार देखे थे, वन भूमि, बंजर भूमि, कृषि भूमि, अकृषि भूमि। तो अभी कौन सा है भाई? कृषि भूमि सर्वाधिक है, क्योंकि जो भारत क्या है, कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था है, ठीक है। पर्यावरणीय दृष्टि से कितने प्रतिशत भूभाग पर वन होने चाहिए? कितने भाग होने चाहिए भाई? 33%, लेकिन अभी कितना है? 23%, ठीक है। मृदा की कौन सी परत कृषि के लिए सबसे महत्वपूर्ण है? कौन सी परत सबसे महत्वपूर्ण है भाई? जैविक परत, जिसमें कौन कौन से आते हैं? ओ और ए, ठीक है। अपरदन एवं कीटनाशकों के प्रयोग से सबसे पहले किस परत को नुकसान होता है? हमने देखा था सबसे ऊपरी परत कौन सी थी भाई? ये वाली जैविक परत है ना। तो कौन सी परत होती है? जैविक परत। फिर मध्य परत कौन सी होती है? खनिज परत। सबसे आखिरी परत क्या होती है? आधारी परत, ठीक है। छठवां, वर्तमान में भारत में, वर्तमान में भारत में वन आवरण कितना प्रतिशत है? कितना प्रतिशत है भाई बताओ, कितना है? तैतीस, तेईस प्रतिशत। लेकिन होना कितना चाहिए पर्यावरण दृष्टि से? तैतीस प्रतिशत, ठीक है। अगला क्वेश्चन, भारत में सबसे अधिक विस्तार किस मृदा का है? बताओ, हमने भा-, भारत में कितने प्रकार के मृदा देखे थे? टोटल छह प्रकार के, जिसमें कौन कौन से थे? जलोढ़ मृदा, लाल पीली मृदा, काली मृदा, लेटेराइट मृदा, शुष्क मृदा और वन मृदा, ठीक है। जिसमें भारत में सर्वाधिक कौन सी मृदा पाई जाती है भाई? जलोढ़ मृदा। लेकिन छत्तीसगढ़ में सबसे सर्वाधिक पूछा जाए तो कौन सा? लाल पीली मृदा, ठीक है। लेटेराइट मृदा क्या है? सर-, सर्वाधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाई जाती है। पर्वतीय मृदा वन मृदा को कहते हैं। काली मृदा सर्वाधिक नमी धारण करने वाली मृदा होती है, है ना। तो ये आपको क्या वन लाइनर क्वेश्चन, मतलब खाली स्थान में पूछ सकते हैं इसी को, है ना। तो आपको ऐसे भी चीजों को पढ़ते जाना है या सही मिलाओ। काली मृदा क्या देखेंगे?
सॉरी, काली मृदा क्या देखेंगे? नमी धारण करने वाली। जलोढ़ मृदा सर्वाधिक भारत में पाई जाने वाली। पर्वतीय वन, लेटेराइट मृदा सर्वाधिक वर्षा। तो ऐसे देखेंगे ना तो आपको क्या one liner question it means खाली स्थान में बन जाएंगे और सही जोड़ी भी, ठीक है। अगला, सरकार द्वारा भूमि अधिग्रहण का, कानून कब लागू किया गया? कब लागू किया गया भाई? 2013 में। तो ये आपको सही जोड़ी मिलाओ में या खाली स्थान में भी सेम क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। अगला, मृदा परिच्छेदिका का मध्य परत कहलाता है, क्या कहलाता है? ऊपरी परत जैविक परत, खनिज परत, आधारी परत। तो मध्य परत क्या कहलाता है भाई? खनिज परत। मृदा निर्माण के कारकों में शामिल नहीं है, क्या भाई? जलवायु का इफेक्ट होता है, अलग अलग अनुसार जगह के अनुसार मृदा अलग अलग होती है, खनिज की वहां नीचे खनिज कैसा पाया जाता है, कितने लंबे समय के दौरान वो मृदा बनी है, तो इन तीनों का इफेक्ट तो होता है। किसका इफेक्ट नहीं होता भाई? जनसंख्या का, ठीक है। थार मरुस्थल में पाई जाने वाली मृदा, थार मरुस्थल मृदा कैसे हो गई? वो शुष्क क्षेत्र है, तो शुष्क क्षेत्र में कौन सी मृदा पाई जाएगी भाई? शुष्क मृदा, ठीक है। नदियों के आसपास पाई जाने वाली मिट्टी कौन सी है? कौन सी है भाई? जलोढ़ मृदा। सर्वाधिक पाई जाने वाली मृदा जलोढ़ मृदा, नदियों के बीच आसपास पाई जाने वाली मृदा जलोढ़ मृदा, ठीक है। तो ये आपके एमसीक्यूज क्वेश्चन थे इस चैप्टर से। आप इतना ही पढ़ेंगे तो आपके वन लाइनर क्वेश्चन, खालिस्तान क्वेश्चन, सही जोड़ी मिलाओ और एमसीक्यू सब बन जाएंगे, है ना। तो हमने 2 मार्क्स 4 मार्क्स के क्वेश्चन की तैयारी भी कर ली और एमसीक्यू। तो ये हमारा सेकंड चैप्टर भी आज खत्म हुआ, है ना। तो हमारे संसाधन एवं विकास भी हो गया, भूमि संसाधन। अब इकाई 1 का अगला चैप्टर कौन सा होगा? विकास की समझ, तो उसको हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे, इट मीन्स अगले कल करेंगे, ठीक है। तो बच्चों तब तक के लिए आपको तैयारी करते रहना है। Best of luck.